KL Rahul को मैं काफ़ी ज़्यादा हाई रेट करता था। मुझे लगता था ये बहुत बंदा कंप्लीट बल्लेबाज है, इनके पास टेस्ट खेलने का भी हुनर है, इनके पास टी ट्वेंटी फॉर्मेट खेलने का भी हुनर है। और मुझे लगता था कि KL Rahul जो है ना बहुत बड़े गेम के प्लेयर हैं। मुझे लगता था बड़े मैच में ये बंदा जो है चल सकता है, आपको मैच जिताकर अकेले दम पर दे सकता है। लेकिन शायद मैं गलत हूं और गलत था वो इसलिए क्योंकि जब जब भारत को बड़े मैच में प्रदर्शन की जरूरत हुई है, ये बंदा कभी भी खड़ा नहीं हुआ है टीम इंडिया के लिए, हमेशा आउट हुआ है। और KL Rahul के इस स्ट्रगल की वजह से एक बार फिर से टीम इंडिया वर्ल्ड कप से बाहर हो गई है। खराब प्रदर्शन, पांच रन बनाकर आप आउट हुए, ऐसे प्रदर्शन की उम्मीद की कोई जरूरत नहीं है, आगे से कीजिएगा भी मत। और शायद अगर आगे से कोई बड़ा मैच होना तो रिक्वेस्ट करूंगा मैनेजमेंट को, आप इनको बाहर बिठा दो, न सिर्फ बड़े मैच बल्कि बड़े टूर्नामेंट से ही बाहर बिठा दो, क्योंकि ये बड़े टूर्नामेंट का प्लेयर नहीं है। अगर है तो भैया अब तक प्रूव क्यों नहीं किया आपने? इतने मौके दिए गए आपको, और इतने मौके किसी और खिलाड़ी को मिला हुआ होता ना तो शायद वो कुछ और बन गया रहता और भारत तब काफी ज्यादा खुश भी रहता कि चलो हमारे पास कोई बड़े मैच का प्लेयर है। आज हर किसी की निगाहें थी इंडिया वर्सेज इंग्लैंड वाले मुकाबले पर, हर कोई चाह रहा था कि टीम इंडिया मुकाबला जीते और टॉप ऑर्डर हमारा अच्छा करे, लेकिन रोहित शर्मा सौ के भीतर के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी आप कर रहे हो, KL Rahul जल्दी आए और निकल लिए। इनसे जब जब हमारे टॉप ऑर्डर से हम लोगों ने उम्मीद किया है, सिर्फ इन्होंने दगा ही दिया है, हम लोगों को धोखा ही दिया है। और यही वजह है कि हम लोग दस विकेटों से आज मुकाबला हारे हैं। बल्लेबाजी अच्छी नहीं हुई, उसके बाद गेंदबाजों ने भी कमाल का प्रदर्शन किया। धन्यवाद।